हेलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C21 Plus Android मुवाइल फोन में आप जो है Adaptive Brightness Setting को Disable कैसे कर सकते हैं यानि कि Off कैसे कर सकते हैं और यह Adaptive Brightness Setting जो है Disable करने के बाद यह सेटिंग कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो मे आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ तो चलिए आपर जो वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में Setting पेज ओपन करना है ठीक है Setting पेज ओपन कर लिजे Setting पेज में आपको नीचे आना है यहापर आपको Option मिलेगा डिस्पल बटन को सेलेक्ट करना है तो यह बटन आपका Black Color में Off हो जाएगा यानि कि आपकी Adaptive Brightness Setting आपकी Disable हो जाएगी ठीक है अब इस Setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूँ यह आपकी मुवाइल फोन का जो यह ब्राइटनेस जो पॉइंटर होता है इस ब्राइटनेस क Automatic ठीक है आपका मुवाइल फोन आपको अपने हाथों से उसे करने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी लेकिन आप आपने इस Setting को Off कर दिया है तो आपको जो है अपने हाथों से ही इस Brightness Level को जो है कम यह जादा करना पड़ेगा ठीक है तो इस Setting जो है अपने मुवाइल फोन का आपको जो है अपने मुवाइल फोन का Setting पेज ओपन करना है ठीक है सबसे उपर आपको सर्च सेटिंग का Option दिखाए देगा सर्च सेटिंग पर सेलेक्ट करना है अब आपको सर्च बार में यहाँ पर टाइप करना है अडेप्टिव ब्राइटनेस ठीक है अडेप्टिव ब